अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में मैं आपके दरख़शा के बुक का ऑल चैप्टर का Objective Question कराऊंगी और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Objective Question है क्योंकि इसके अलावा एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं, जो भी पूछेगा इसी Objective Question में से पूछेगा और इसीलिए ये Objective Question मैं आप लोगों को कराने जा रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तरीके से शरबत की तरह है, आप लोग शरबत को पी लीजिए, बस आप लोगों का काम तमाम। और याद रहे एग्जाम के दिन, जिस दिन आप लोगों का उर्दू का एग्जाम है उस दिन बाकी सब कुछ भूल जाइएगा, खाना पीना भूल जाइएगा, लेकिन ये वीडियो को और पूरे Objective Question को देखना मत भूलिएगा क्योंकि ये यूट्यूब इतिहास का सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट वीडियो है। ये यूट्यूब इतिहास में सबसे पहली बार हो रहा है कि जिसमें मैं आप लोगों को गारंटी दे रही हूँ कि इसी में से ही Objective Question आप लोगों के सेंटर के एग्जाम में पूछेगा, इसके अलावा और कहीं से भी नहीं पूछेगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए एक तरह से अमृत है, अमृत। तो चलिए मैं सारे Objective Question को कराती हूँ और आप लोग एक एक कर कर ध्यान से समझिएगा और देखिएगा, ठीक है। तो चलिए,
हाँ, तो ध्यान दीजिए, जो आप लोगों का सबसे पहला सवाल है वो ये है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को। ठीक है, दूसरा सवाल है शबनम कमाली किस ज़िला में पैदा हुई, यानी कि किस डिस्ट्रिक्ट में पैदा हुई? तो दूसरा का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, सीतामढ़ी जिला में। सीतामढ़ी जिला में ही शबनम कमाली पैदा हुई थी। ठीक है, तीसरा सवाल है शबनम कमाली का असल नाम क्या है, यानी कि उनका रियल नेम क्या है? तो ये तो आप लोगों को मालूम ही होगा, मुस्तफ़ा रज़ा, ऑप्शन नंबर बी हो गया। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर, शबनम कमाली का इंतकाल कब हुआ, यानी कि कब वो इस दुनिया से रुखसत हो गई, उनका मौत कब हुआ? तो चार का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दो हज़ार सात ईस्वी को। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है सुहैल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो वो था मुजीबुर रहमान, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, छः नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब और कहाँ हुई, यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी किस डेट को पैदा हुए और कहाँ पर पैदा हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी पटना को। सात नंबर सवाल है सुहैल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम क्या है, यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी का जो सबसे पहला अफसाना का किताब है, कहानी का किताब, वो क्या है? तो वो है चार चेहरे, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, सुहैल अज़ीम आबादी का इंतकाल कब हुआ? तो सुहैल अज़ीम आबादी का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी को, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नौ नंबर सवाल है सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा जो कहानी है आप लोगों के बुक में है, दिया है, आप लोगों को पढ़ना है, वो कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी, भाभी जान। भाभी जान आप लोगों के निसाब में शामिल है, सुहैल अज़ीम आबादी का ही लिखा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़िए, दस नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है? तो वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, फ़रार। ठीक है, ग्यारह नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई थी? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, पटना के अजीमाबाद में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी। ठीक है, आगे बढ़िए। बारह नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, दस जुलाई उन्नीस सौ दस ईस्वी को। ठीक है, तेरह नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ, यानी कि कब वो इस दुनिया से रुखसत हो गई, उनकी मौत कब हुई? तो तेरह का राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, दो हज़ार दो ईस्वी को। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फ़रार किसका अफसाना है? ठीक है, फ़रार जो कहानी है वो किसका कहानी है? तो वो है मोहम्मद मोहसिन का। ठीक है, पंद्रह नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम क्या था? तो वो क्या था डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के पिताजी का नाम? वो था सैयद मोहम्मद रशीद। ठीक है, वालिद का मतलब होता है पिता, फादर। ठीक है, सोलह नंबर सवाल देख लेते हैं, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के किस मौजू पर महारत रखते थे? यानी कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो थे वो किस मौजू, किस टॉपिक पर उनको ज़्यादा पकड़ था? ठीक है, तो वो था आप लोगों का नफ्सियात पर। ठीक है, एक एक क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखते जाइएगा और एक एक करके आप लोग उसको सुनते और समझते और माइंड में फिट करते चलिएगा। ठीक है, और वैसे भी इसका कंटेंट मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, तो आप लोग जाकर इस कंटेंट को भी, पूरे ऑल चैप्टर को भी पढ़ सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है। ठीक है, आगे बढ़िए। सत्रह नंबर सवाल है, कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश क्या है? तो कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। ठीक है, अट्ठारह नंबर सवाल है, कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? यानी कि कमर जहाँ का ताल्लुक संबंध बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट से है? ठीक है, तो वो है समस्तीपुर, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, उन्नीस नंबर सवाल है, कमर जहाँ के वालिद का नाम क्या था? ठीक है, तो कमर जहाँ के वालिद का नाम था सैयद अताउल हक। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कटी हुई शाख किसका अफसाना है? यानी कि जो कटी हुई शाख नाम का चैप्टर है वो किसका कहानी है, किसके द्वारा लिखा गया है? ठीक है, तो वो है कमर जहाँ का। ठीक है, इक्कीस नंबर सवाल है, कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से था? ठीक है, तो कमर जहाँ का जो ताल्लुक था वो था भागलपुर यूनिवर्सिटी से। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमूए के नाम बताएं। यानी कि कमर जहाँ का लिखा हुआ एक कहानी का किताब का आप लोगों को नाम बताना है, तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चारागर। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निगार अज़ीम की पैदाइश कब हुई? यानी कि निगार अज़ीम आबाद कब पैदा हुए? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेईस का ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, ना वो इस, इस सन में पैदा हुए थे, ना वो इसमें, ना इसमें, इनमें से कोई नहीं है उनका डेट ऑफ बर्थ। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निगार अजीम का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महर निगार। ठीक है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर देखिए, निगार अजीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? निगार अजीम आबादी का कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, आसियाना। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरफ, निगार अजीम ने किस मजमून में एम ए किया है? ठीक है, वो किया है उर्दू और फ़ारसी में, ऑप्शन नंबर सी। निगार अजीम का मजमूआ गहन कब शाई हुआ? तो निगार अजीम का जो मजमूआ गहन है वो शाई हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? ठीक है, यानी कि निगार अजीम का जो कहानी है आशियाना, वो किस तरह का कहानी है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, नफ्सियाती कहानी है। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ, आशियाना के अफसाना निगार का नाम बताइए। आशियाना को किसने लिखा है? इस कहानी के कहानीकार का नाम बताना है जिसने इस कहानी को लिखा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निगार अजीम। ठीक है, आगे बढ़िए। तीस नंबर सवाल, निगार अजीम के सफ़रनामा का नाम क्या है? तो निगार अजीम का जो सफ़रनामा है वो है गर्द आवारगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? ठीक है, तो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो संगीन मसला है, सीरियस मसला है हमारे लिए। ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग किसे कहते हैं ये सारी चीज़ मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ ऑलरेडी कंटेंट जब मैं पढ़ा रही थी तो, तो वहाँ पर आप लोग जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है? जो carbon dioxide C O two gas है उसमें कितना परसेंट बढ़ंती हुई है? तो वो है ऑप्शन नंबर बी, इकतीस परसेंट बढ़ंती हुई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते चलिए और सभी क्वेश्चन को माइंड में फिट करते चलिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है? ठीक है, यानी कि जो ज़मीन का टेम्परेचर है वो पिछले सौ वर्षों में कितना परसेंट बढ़ गया है, मतलब कितना डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है? तो वो बढ़ा है zero point seventy five degree Celsius. ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, बाल विज्ञान कांग्रेस दो हज़ार आठ ईस्वी को हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ? तो वो हुआ था शहर दीमापुर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो वो हुई थी दो हज़ार सात ईस्वी को। ठीक है, आगे फटाफट बढ़ते चलिए, ध्यान से देखते चलिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि सर सैयद अहमद खां के खां की पैदाइश कब हुई? तो सर सैयद अहमद खां की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ सत्रह ईस्वी को, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, थर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर है, सर सैयद के वालिद का नाम क्या था? यानी कि सर सैयद अहमद खां के पिताजी का, फादर का नाम क्या था? ठीक है, तो थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन नंबर बी मैर मैर तकी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? यानी कि सर सैयद का कौन सा मजमून, कौन सा ऐसे आप लोगों के बुक में दिया हुआ है जिसको आप पढ़ते हैं? ठीक है, तो वो है ऑप्शन नंबर सी रया। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, सर सैयद की वफ़ात कब हुई? सर सैयद अहमद खां की मौत कब हुई, उनका इंतकाल कब हुआ? तो क्या हो जाएगा थर्टी नाइन का सही आंसर? तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह सौ अंठानवे ईस्वी को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी यानी कि चालीस नंबर सवाल है कि सर सैयद के वालिदा का क्या नाम था? यानी कि सर सैयद अहमद खां के मम्मी यानी कि उनकी माता का नाम क्या था, मदर का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी अजीज़ुन्निसा बेगम। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि सर सैयद ने अलीगढ़ में कौन सा अदारा कायम किया? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D Muslim university. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? यानी कि अदब का जो, अदब की पहचान जो मजमून है ऐसे है, उसके लिखने वाले कौन है, मजमून निगार कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Abdul Mughni. ठीक है, अगला सवाल है, अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? तो जो अदब का पहचान है वो एक तनकीदी मजमून है। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। यहाँ पर देखिए कब पैदा हुए हो गया है अब्दुल मुगनी। देखिए ये रहना चाहिए पहले, अब्दुल मुगनी कब पैदा हुए, ठीक है, इस तरह होना चाहिए, बाद में लिख दी हूँ मैं, वो गलती से नहीं लिखा पाया था। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग समझ जाइएगा कि अब्दुल मुगनी का बात हो रहा है यहाँ पर कि अब्दुल मुगनी जो है वो कब पैदा हुए थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुए? यानी कि अब्दुल मुगनी जो है वो किस डेट और कहाँ पर, किस जगह पर पैदा हुए थे? तो वो तो आपको लोगों को मालूम चल गया डेट की उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को वो पैदा हुए थे। ठीक है, और उसके बाद से कहाँ पर पैदा हुए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार के औरंगाबाद में। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, इनमें अब्दुल मुगनी के किताब कौन है? अब्दुल मुगनी का किताब बताना है कि इन सभी ऑप्शन में से कौन सा अब्दुल मुगनी का किताब है, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी ज़्यादा एतदाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे में तालीम हासिल किया? तो अब्दुल मुगनी ने कौन से मदरसे में तालीम हासिल किया? तो ये हो जाएगा मदरसा शमसुल हुदा। ठीक है, इसी में उन्होंने तालीम हासिल किया था, एजुकेशन लिया था। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, अब्दुल मुगनी का इंतकाल कब हुआ? यानी कि उनकी वफ़ात, मौत कब हुई? तो वो हुई दो हज़ार छः ईस्वी को। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट, सभी क्वेश्चन को माइंड में फिट करते चलिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, इन्हीं ऑब्जेक्टिव में से एग्जाम में आप लोगों का जो सेंटर पर एग्जाम होगा वो उसमें क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम क्या था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का? ऑप्शन नंबर सी, अब्दुल रऊफ़। ठीक है, अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम था, यानी कि पिताजी का नाम था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी यानी कि पचास है, अब्दुल मुगनी ने कहाँ तक तालीम हासिल की? तो अब्दुल मुगनी जो है वो आलिम तक तालीम हासिल की थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? तो अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ पटना कॉलेज से किया। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब हुई? तो भीमराव अंबेडकर अंबेडकर की पैदाइश चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुई, अठारह सौ इक्यानवे, एटीन नाइन्टी वन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, भीमराव अंबेडकर के वालिदा का नाम क्या था, यानी कि उनकी माता का नाम क्या था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Bhimbai. Question number fifty four है, भीमराव अंबेडकर के वालिद फ़ौज के किस अहदा से रिटायर हुए? ठीक है, यानी कि किस पोस्ट से वो रिटायर हो गए भीमराव अंबेडकर के पिताजी। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, मैनेजर के ओहदा से, मैनेजर के पोस्ट से वो रिटायर हो गए। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी फाइव कि भीमराव की शादी किस उम्र में और किससे हुई? तो भीमराव की जो शादी हुई थी चौदह साल की उम्र में रामाबाई नाम की लड़की से हुई थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, भीमराव आज़ाद हिंदुस्तान में किस अहदे पर फायज़ हुए? तो वो हुए थे वज़ीर कानून पर। ठीक है, question number fifty five, fifty six का आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, भीमराव का इंतकाल कब हुआ, यानी कि भीमराव कब मर गए, मतलब उनकी मौत हो गई, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को। ठीक है, अगला सवाल है, भीमराव के वालिद का नाम क्या था? तो भीमराव के वालिद का नाम था रामजी मालोजी सकपाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, बीए करने के लिए भीमराव ने किस कॉलेज में दाखिला लिया? तो बीए करने के लिए उन्होंने एल्फिंस्टन कॉलेज में दाखिला लिया था। ठीक है, आगे बढ़ते रहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी यानी कि साठ है, बुद्ध मजहब में नरवान का क्या तसूर है? तो वो है खुदा की इरफान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई, यानी कि लुत्फुर रहमान कब पैदा हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटी वन का? ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, लुत्फुर रहमान की पैदाइश कहाँ हुई, यानी कि वो किस जगह पर पैदा हुए? तो इसका राइट आंसर छपरा के बुनियादपुर में। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एम एल ए रहे? तो वो थे राजद पार्टी के। ठीक है, ड्रामा की तकमील का लाजमी आंसर क्या है? तो वो स्टेज है। ड्रामा में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है वो स्टेज होता है, क्योंकि स्टेज पर ही ड्रामा को दिखाया जा सकता है, तो वो स्टेज हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है, यानी कि लुत्फुर रहमान का कौन सा ऐसे निबंध आप लोगों के बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उर्दू ड्रामा और आगा असर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 66 है, लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Abdul Ghafoor, option number C। अगला सवाल है, लुत्फुर रहमान की किताब के नाम लिखिए, तो वो क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 67 का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वन, सहर वफा और सनम आसना, ये दोनों जो है लुत्फुर रहमान का लिखा हुआ किताब है। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है सवाल नंबर 68 कि आगा हशर के किसी एक ड्रामे का नाम लिखिए, यानी कि आगा हशर का कोई एक ड्रामा का नाम बताना है, तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रुस्तम और सोहराब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 69 है, नज़ीर अहमद कहाँ पैदा हुए? तो नज़ीर अहमद पैदा हुए थे बिजनौर के अफजलगढ़ में, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 70 यानी कि 70 है, फहमीदा नसूह की क्या थी? तो जो फहमीदा थी वो नसूह की बीवी थी। ठीक है, और याद रखिएगा जो हमीदा है वो नसूह की बेटी है। क्वेश्चन नंबर 71 क्या है, हमीदा नसूह की क्या थी? तो वो बेटी थी। फहमीदा बीवी थी और जो हमीदा थी वो नसूह की बेटी थी। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 72, नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? तो नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी 1836 ईस्वी को। अगला सवाल है, तौबतुल नसूह किसका नाविल है? तो ये जो नाविल है वो है नज़ीर अहमद की। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 74 कि नज़ीर अहमद के पहले नाविल का क्या नाम था? तो नज़ीर अहमद का जो पहला नाविल था उसका नाम था मिरातुल उरूस। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 75, नज़ीर अहमद, ये जो है ना ये यही वाला दोबारा रिपीट हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर डायरेक्ट 76 पर आते हैं हम लोग। ठीक है, क्या सवाल है क्वेश्चन नंबर 76 में कि नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम व तरबियत के लिए नाविल लिखी? तो नज़ीर अहमद जो है वो अपने बेटियों के तालीम व तरबियत के लिए ये नाविल लिखी है। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है, नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? तो नज़ीर अहमद का जो इंतकाल हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ दस ईस्वी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई? तो नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के बिजनौर ज़िले में हुई। ठीक है, अगला सवाल है, गालिब की पैदाइश कब हुई? तो गालिब की पैदाइश हुई थी आप लोगों का सत्रह सौ संतानवे ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 80 यानी कि 80, मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? तो मिर्ज़ा गालिब आगरा में पैदा हुए थे। आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81 कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद का क्या नाम था, यानी कि मिर्ज़ा गालिब के पिताजी का क्या नाम था? तो वो था Abdullah Beg, option number B हो गया। क्वेश्चन नंबर 82 एटी टू है कि ख़तूत गालिब के एक मजमुए का नाम बताना है आप लोगों को, गालिब के ख़त का एक किताब का नाम बताना है, तो वो हो जाएगा औध हिंदी, ऑप्शन नंबर सी में है। ठीक है, अगला सवाल है शामिल निसाब ख़त में गालिब ने किसको मुखातिब किया है? यानी कि जो आप लोगों के बुक में गालिब का ख़त पढ़ना है उस ख़त में किसको गालिब ने मुखातिब किया है? तो वो मुखातिब किया है, एटी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Karamat Hussain Hamdani को। उन्होंने करामत हुसैन हमदानी को ये ख़त लिखा है, उनको ये ख़त मुखातिब किया है। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर एटी फोर, मैंने वह अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मरासला को मुकालमा बना दिया, यह कौल किसका है? तो ये मिर्ज़ा गालिब का है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव है, गालिब का इंतकाल कब हुआ? तो गालिब का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को, ऑप्शन नंबर डी हो गया। अगला सवाल है गालिब का मज़ार कहाँ है? तो गालिब का जो मज़ार है वो है दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है गालिब के ख़तूत के किसी एक मजमुए का नाम बताइए। तो गालिब के ख़तूत का मजमुआ है उर्दू मुअल्ला। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो गया। गालिब ने कितने ख़तूत लिखे, यानी कि गालिब ने टोटल कितने ख़त लिखे हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, टोटल नौ सौ। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर एटी नाइन है मेहदी अफादी कब पैदा हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा एटी नाइन का? तो वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी यानी कि नब्बे है, मेहदी अफादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? तो यूपी के वो किस शहर में पैदा हुए थे? तो गोरखपुर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया राइट आंसर। आगे बढ़िए, मेहदी अफादी का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या था? तो वो था मेहदी हसन। ठीक है, आगे बढ़िए, मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की? तो उन्होंने तीन शादियाँ की थी। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर नाइन्टी थ्री कि मेहदी अफादी ने ज़ेर निसाब ख़त में किसको मुखातिब किया है? जो मेहदी अफादी का लिखा हुआ आप लोगों के बुक में ख़त है वो ख़त इन्होंने किसको लिखा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Maqbool Ahmad Samdani को। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर है मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा और किस ज़ुबान में महारत हासिल थी? यानी कि जो मेहदी अफादी थे वो उर्दू के अलावा किस ज़ुबान पर, किस लैंग्वेज पर उनका पकड़ था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंग्रेज़ी, इंग्लिश पर उनको महारत हासिल थी। अगला सवाल है मेहदी अफादी के बेगम का नाम क्या था? तो मेहदी अफादी का बेगम का नाम था अजीमुन्निसा बेगम। ठीक है, और मेहदी अफादी की बेगम किस नाम से मशहूर हो गई? तो वो हो गई थी बेगम मेहदी के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट, सभी क्वेश्चन को ध्यान से सुनते और समझते और याद करते चलिएगा ताकि एक भी क्वेश्चन आप लोगों को सेंटर पर जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएगा वो ना छूटे वहाँ पर का। ठीक है, अगला सवाल है बेदी से इंटरव्यू किसने लिया? ठीक है, तो बेदी से इंटरव्यू किसने लिया था? तो इस्मत चुगताई ने लिया था। ठीक है, अगला सवाल है बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है? तो बेदी के जो सबसे पहले अफसाना है यानी कि कहानी है उसका नाम क्या है? तो वो है महारानी का तोहफ़ा। ये पहला कहानी है जिन्हों जिसको बेदी ने लिखा है, राजेंद्र सिंह बेदी। ठीक है, अगला सवाल है नाइन्टी नाइन, बेदी के पैदा बेदी की पैदाइश किस शहर में हुई? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए लाहौर में। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर हंड्रेड, सौ नंबर सवाल है कि शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो जो शामिल निसाब इंटरव्यू है उसमें किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो राजेंद्र सिंह बेदी का इंटरव्यू लिया गया है। ठीक है, अगला सवाल है एक सौ एक कि बेदी का इंतकाल कब हुआ? तो बेदी का इंतकाल हुआ था कब? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। तो ये था आप लोगों का Objective Question सिर्फ हिस्सा नस्र का। देखिए जो आप लोगों का उर्दू का दरख़शा का बुक है ना, दरख़शा का बुक, इसमें जो टोटल चैप्टर है उन सभी चैप्टर को दो हिस्सों में बांटकर पढ़ाया गया है। एक हिस्सा जो है हिस्सा नस्र है और दूसरा हिस्सा है वो हिस्सा शायरी है। ठीक है, तो अभी हम लोग सिर्फ हिस्सा नस्र के Objective Question को समझे और उसको देखें। टोटल कितना Objective Question हुआ? एक सौ एक। सिर्फ अभी हिस्सा नस्र का अभी देखे हैं लोग। अब बात आती है हिस्सा शायरी की, जिसको आप लोग हिस्सा नज़्म भी बोल सकते हैं। हिस्सा शायरी बोलिए या फिर हिस्सा नज़्म बोलिए, बात एक ही है, क्योंकि नज़्म जो है वो शायरी की ही एक कैटेगरी है, सिन्फ है, और इसीलिए हम बोल सकते हैं हिस्सा नज़्म या फिर हिस्सा शायरी। तो अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे हिस्सा नज़्म से, ठीक है, और देखेंगे इसमें टोटल Objective Question कितना हो रहा है, और एक एक कर कर आप लोग इसको भी समझते चलिएगा और ध्यान से देखते चलिएगा। ठीक है, तो इसमें जो आप लोगों का सबसे पहला सवाल है वो ये है कि चकबस्त की पैदाइश कब हुई? ठीक है, तो चकबस्त की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी को, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, दूसरा सवाल है चकबस्त की पैदाइश कहाँ हुई? तो चकबस्त की पैदाइश हुई थी रायबरेली में, ऑप्शन नंबर ए। तीसरा सवाल है निसाब में शामिल नज़्म मनाजिर कुदरत के शायर कौन है? यानी कि जो आप लोगों के बुक में जो नज़्म है, पोएम है मनाजिर कुदरत, उसके लिखने वाले कौन है, शायर कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चकबस्त, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर फोर कि चकबस्त का पूरा नाम क्या था? तो चकबस्त का पूरा जो नाम था वो था पंडित ब्रज नारायण। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है चकबस्त की वफ़ात कब हुई? तो चकबस्त का वफ़ात हुआ था उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी को, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला सवाल है चकबस्त का इंतकाल कब हुआ? देखिए यहाँ पर कब नहीं कहाँ होना चाहिए, गलती से लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग समझ जाइएगा। चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ, इनकी उनकी मौत कहाँ हुई? तो वो हुई थी ऑप्शन नंबर ए रायबरेली में ही हुई थी उनका मौत। ठीक है, अगला सवाल है सात नंबर कि चकबस्त ने कौन सी डिग्री हासिल की और कहाँ तक? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीए। बीए की डिग्री हासिल की और वहीं तक उन्होंने तालीम हासिल की, उसके आगे उन्होंने तालीम नहीं लिया। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर आठ कि जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी अट्ठा उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी को, ऑप्शन नंबर ए। नौ नंबर सवाल है, जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश पाकिस्तान के किस ज़िले में हुई थी, किस डिस्ट्रिक्ट में हुई थी पाकिस्तान के? तो इसका क्या हो जाएगा? मियानवाली में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर टेन दस कि जगन्नाथ आज़ाद की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, यानी कि जगन्नाथ आज़ाद की कौन सा पोएम आपके बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया गेट। ठीक है, अगला सवाल है जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या था? तो जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम था तलुक चंद्र महरूम। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर बारह कि इंडिया गेट कहाँ वाक़ी है? तो इंडिया गेट जो स्थापित है, वाक़ी मतलब होता है कहाँ इसको स्थापित किया गया है, कहाँ बनाया गया है, तो वो बनाया गया है दिल्ली में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। तेरह नंबर सवाल है इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की? ठीक है, किसने इंडिया गेट को बनवाया, उसकी तामीर किसने करवाई? ठीक है, तो वो अंग्रेज़ों ने करवाई थी। ठीक है, अगला सवाल है नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है? ठीक है, तो नज़्म जो इंडिया गेट है उसके शायर है जगन्नाथ आज़ाद। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यानी कि पंद्रह है, जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ, इनकी यानी कि उनकी मौत वफ़ात कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी दो हज़ार चार ईस्वी को। ठीक है, सोलह नंबर सवाल है निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवां के शायर कौन है, यानी कि जो आप लोगों के बुक में नज़्म है, पोएम है, हम नौजवां है, उसके शायर कौन है, लिखने वाले कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? परवेज़ शाहिदी। ठीक है, अगला सवाल है परवेज़ शाहिदी की पैदाइश कब हुई? तो परवेज़ शाहिदी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ दस ईस्वी को, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, हर क्वेश्चन को आप लोग माइंड में फिट करते चलिएगा और ध्यान से देखते चलिएगा। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर अठारह कि परवेज़ शाहिदी पटना सिटी के किस मोहल्ला में पैदा हुए? ठीक है, तो परवेज़ शाहिदी जो हैं वो पैदा हुए थे पटना सिटी के लोधी कटरी कस्बा मोहल्ले से। ठीक है, अगला सवाल है उन्नीस नंबर कि परवेज़ शाहिदी के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सैयद अहमद हुसैन। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि परवेज़ शाहिदी का असल नाम यानी कि उनका रियल नेम क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैयद इकराम हुसैन। अगला सवाल है परवेज़ शाहिदी के अहलिया का नाम बताइए, यानी कि उनकी क्या बोला जाता है, वाइफ का नाम बताइए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही, तो इसका आंसर हो जाएगा फजीलतुन्निसा बेगम। ठीक है, अगला सवाल है परवेज़ शादी का इंतकाल कब हुआ, यानी कि उनका मौत कब हुआ, वफ़ात कब हुई? तो ये हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है परवेज़ शादी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? परवेज़ शादी की कौन सी पोएम आप लोगों के बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, हम नौजवान हैं। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर ट्वेंटी फोर कि तसलीस हयात के अशाअत कब हुई, यानी कि तसलीस हयात का को कब प्रकाशित किया गया? ठीक है, तो वो हुआ था आज़ादी के बाद। ठीक है, आज़ादी के बाद तसलीस हयात को प्रकाशित किया गया था। अगला सवाल है निदा फाजली की पैदाइश कब हुई? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है निदा फाजली की पैदाइश कहाँ हुई? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी ग्वालियर में। अगला सवाल है निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस तबके के मसाइल को उभारा है? वो कमज़ोर तबके को। ठीक है, option number C. Question number twenty eight है शामिल निसाब नज़्म बिजली का खम्बा के शायर कौन है? यानी कि जो आप लोगों के बुक में नज़्म है बिजली का खम्बा, उसके शायर कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निदा फाजली। ठीक है, अगला सवाल है बिजली के खम्बे के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म हमारे निसाब में शामिल है? यानी कि बिजली का खम्बा जो पोएम है वो तो हमारे बुक में है ही है, उसके अलावा निदा फाजली की कौन सी पोएम है जो आप लोगों के बुक में दिया है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? नज़्म बहुत आसान थी पहले, नज़्म बहुत आसान थी पहले और बिजली का खम्बा, ये दोनों पोएम जो है किसने लिखा है? निदा फाजली ने ही लिखा है। ठीक है, आगे बढ़िए। सवाल नंबर तीस है कि निदा फाजली का इंतकाल कब हुआ? तो निदा फाजली का इंतकाल हुआ था ना तो वो 2007 में हुआ था, ना ही 2008 में और ना ही 2009 में हुआ था। ये राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कोई नहीं। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। सैयद मोहम्मद जाफ़री की सन पैदाइश क्या है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ पाँच ईस्वी। सैयद मोहम्मद जाफ़री उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को पैदा हुए। अगला सवाल है सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश कहाँ हुई? ठीक है, वो कहाँ, किस जगह पर पैदा हुए? तो ये हो जाएगा लाहौर में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर कितना? थर्टी थ्री, सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम क्या था? ठीक है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, उनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद अली जाफ़री था। ठीक है, अगला सवाल है सैयद मोहम्मद जाफ़री के मजमुए का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुख़ै तहरीर। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर थर्टी फाइव, दर्ज शुराए में मज़ाह के शायर कौन है? तो क्या होगा इसका सही उत्तर थर्टी फाइव का? ऑप्शन नंबर बी, दिलावर फ़िगार। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर थर्टी सिक्स कि गालिब का पूरा नाम क्या था? मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या था? तो असदुल्लाह खां गालिब। ठीक है, अगला सवाल है गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस रखते थे?
वो जो गालिब हैं, मिर्ज़ा गालिब, वो शायरी में अपने शायरी में क्या तखल्लुस रखते थे, कौन सा नाम इस्तेमाल करते थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? असद। पहले असल तखल्लुस रखते थे, ठीक है। आगे बढ़िए फटाफट। गालिब किस सन में पैदा हुए? तो गालिब की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को। सवाल नंबर थर्टी थ्री है। और याद रखिएगा ये क्वेश्चन है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा चुका है और ये बार बार पूछा जाता है, ठीक है। अगला सवाल है, चलिए थर्टी नाइन, गालिब की आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो ईरान से, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो गया। अगला सवाल है, सवाल नंबर फोर्टी यानी कि चालीस, गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ था? तो गालिब का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को, ठीक है। अगला सवाल है, गालिब की परवरिश किसके ज़ेर साया में हुई? तो चाचा नसरुल्लाह बेग के, ठीक है। उनके वालिद का इंतकाल हो गया था बचपन में ही, तो चाचा नसरुल्लाह बेग के सरपरस्ती में ही गालिब का क्या हुआ, परवरिश हुई। आगे देखिए, मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तसद्दुक़ हुसैन ख़ां, ठीक है। अगला सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ के सन पैदाइश क्या है? तो मिर्ज़ा शौक़ का जो सन पैदाइश है वो है सत्रह सौ तिरासी ईस्वी, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदानी पेशा क्या था? तो वो था तबाबत का, ठीक है। अगला सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल कब हुआ? तो मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला सवाल है फोर्टी सिक्स, मिर्ज़ा शौक़ के मसनवी का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फ़रेब इश्क, ऑप्शन नंबर सी ही होगा। अगला सवाल है, नसीम की पैदाइश कब हुई? तो नसीम की पैदाइश हुई थी अठारह सौ ग्यारह ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, नसीम का पूरा नाम क्या था? तो नसीम का पूरा नाम था दयाशंकर नसीम, ठीक है। आगे बढ़िए फटाफट। अब बात आती है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की, नसीम कहाँ पैदा हुए? तो नसीम पैदा हुए थे लखनऊ में, ऑप्शन नंबर सी हो गया। नसीम की मसनवी का नाम क्या था? तो नसीम के मसनवी का नाम था गुलजार नसीम। नसीम का इंतकाल कब हुआ? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को, ठीक है। फटाफट आप लोग माइंड में फिट करते चलिएगा इसको। शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे? तो शायरी में जो नसीम थे वो आतिश के शागिर्द थे। नसीम के वालिद का नाम क्या था? तो नसीम के वालिद का जो नाम था वो था पंडित गंगा प्रसाद कौल, ठीक है। अगला सवाल है, मसफ़ी का नाम पूरा नाम क्या था? ठीक है, तो मसफ़ी का जो पूरा नाम था वो था गुलाम हमदानी मसफ़ी। फटाफट आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव की बात आ गई यहाँ पर कि मसफ़ी की पैदाइश कब हुई थी, ठीक है। तो मसफ़ी की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी को, ठीक है, सेवनटीन फोर्टी एट। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स कि मुसफ़ी का पैदाइश कहाँ हुई? मुसफ़ी की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो मुसफ़ी की पैदाइश हुई थी आप लोगों का अमरोहिया में। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन कि मुसफ़ी का ज़ेर निसाब मसनवी का नाम बताइए। ठीक है, तो मुसफ़ी का जो मसनवी है वो है आगाज़ दास्तान। ठीक है, अब आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है कि उर्दू के पहली मसनवी कौन है? उर्दू का जो पहला मसनवी है वो कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा कदम राव पदम राव, ये पहला मसनवी है उर्दू का। अगला सवाल है सवाल नंबर फिफ्टी नाइन, मुसफ़ी की वफ़ात कब हुई? तो मुसफ़ी की वफ़ात हुई थी अट्ठारह सौ चौंसठ ईस्वी को। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर साठ सिक्सटी कि मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश कब हुई? तो मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश हुई थी ऑप्शन नंबर ए अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। ठीक है, अगला सवाल है इकसठ नंबर सवाल कि मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश कहाँ हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी ताजपुर में। ठीक है, अगला सवाल है मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश दरभंगा के किस ज़िला में हुई? तो दरभंगा के किस ज़िला में हुई थी मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश? तो वो समस्तीपुर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल है मुबारक अज़ीम आबादी के वालिद का नाम क्या था? ठीक है, तो मुबारक अज़ीम आबादी के वालिद का नाम था फ़िदा हुसैन वामक। ठीक है, अगला सवाल है फ़ारसी शायर शायरी में मुबारक अज़ीम के उस्ताद कौन थे? तो वो थे अब्दुल हमीद परेशान। ठीक है, अगला सवाल है उर्दू में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद कौन थे? यहाँ पर फ़ारसी शायरी में पूछ रहा है कि उर्दू फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के टीचर कौन थे, उस्ताद कौन थे? तो वो हो गया वो हो गया क्या? अब्दुल हमीद परेशान। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, उर्दू में मुबारक अज़ीम के उस्ताद कौन थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दाग दहलवी। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, एक मिनट, हाँ, तो सवाल है कि मुबारक अज़ीम आबादी की शेरी मजमुआ का नाम क्या है? यानी कि मुबारक अज़ीम आबादी का शेर और शायरी का किताब का क्या नाम है? तो वो है जलवे दाग। ठीक है, अगला सवाल है मुबारक अज़ीम आबादी की शायरी मजमुआ कब शाये हुआ? तो मुबारक अज़ीम आबादी का शेरी मजमुआ उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में शाये हुआ। ठीक है, अगला सवाल है हुकूमत हिंद ने अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ कर एतराफ़ कब किया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को। ठीक है, अगला सवाल है हुकूमत हिंद ने मुबारक अज़ीम आबादी की अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए कितना वजीफ़ा मुकर्रर किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सौ।
सौ रुपया वजीफ़ा उन्होंने मुकर्रर किया था। आगे बढ़िए फटाफट, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी यानी कि सत्तर है, मुबारक अज़ीम आबादी कहाँ तक तालीम हासिल की? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मैट्रिक तक उन्होंने तालीम हासिल की। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की तरफ। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को। ठीक है, आगे देखिए एक मिनट, इसको और थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ। हाँ चलिए, अहमद फ़राज़ की पैदाइश कहाँ हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी पेशावर में। ठीक है, अगला सवाल है, अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़राज़ के किस शहर में आए थे? अहमद फ़राज़ जो है वो बिहार के किस शहर में आए थे? तो बिहार के किस शहर में आए थे अहमद फ़राज़? तो वो दरभंगा में। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? तो उसको गैर मुरदफ मुरद्दफ कहते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल शुमाल में पहुंची? तो वो वली दकनी के ज़रिए। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की अहमद फ़राज़ की शायरी के कुल कितने मजमुए शाये हुए हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? टोटल बारह, ऑप्शन नंबर ए, बारह शाई हुआ है, बारह किताब शाई हुआ है अहमद फ़राज़ का शेर व शायरी का। ठीक है, अगला सवाल है सेवेंटी सेवन कि गज़ल अरबी की किस सिन्फ से माखूज़ है? तो वो है तशबीब, कसीदे का तशबीब से माखूज़ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के आखिरी शेर को तो आप लोग जानते ही हैं कि मक्ता कहते हैं। अहमद फ़राज़ किस यूनिवर्सिटी से लेक्चरर हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेशावर यूनिवर्सिटी से। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर अस्सी कि अहमद फ़राज़ का इंतकाल कब हुआ? तो अहमद फ़राज़ का इंतकाल हुआ था दो हज़ार नौ ईस्वी को। अगला सवाल है, गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं। हसन नईम की पैदाइश कब हुई? तो हसन नईम की पैदाइश हुई थी ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी को। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट, एक मिनट। हाँ, क्वेश्चन नंबर एटी थ्री है कि हसन नईम की पैदाइश पटना के किस ज़िले में हुई, किस डिस्ट्रिक्ट में हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अजीमाबाद। अगला सवाल है, हसन नईम किस अदारा में डायरेक्टर के अहदे पर मामूर थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ghalib institute, वहाँ पर डायरेक्टर के वो पोस्ट पर मामूर थे। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एटी फाइव कि हसन नईम किस शीबा में मुलाजमत करते थे? तो वो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, वज़ारत ख़ारजा में। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर एटी सिक्स, हसन नईम का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? ठीक है, तो वो हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को मुंबई में। ठीक है, आगे बढ़िए, सवाल नंबर 87, परवीन शाकिर की पैदाइश पाकिस्तान के किस शहर में हुई थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Karachi, option number A. Parveen Shakir की पैदाइश कब हुई थी? तो परवीन शाकिर की पैदाइश हुई थी अट्ठासी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। ठीक है, अगला सवाल है, परवीन शाकिर के वालिद का नाम क्या था? तो परवीन शाकिर के वालिद का नाम था साकिब हुसैन। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 90 यानी कि 90, परवीन शाकिर की वालिद, परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए? ठीक है, तो वो गए थे हिंदुस्तान से पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, परवीन शाकिर की शादी किससे हुई थी? तो वो था डॉक्टर नसीर अली से, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, फटाफट आगे बढ़िए, परवीन शाकिर की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई थी? तो ख़ानदान में ही, अपने ख़ानदान में ही उनकी इब्तदाई तालीम हुई थी, शुरुआती उनकी शिक्षा उनके ख़ानदान में ही मिली। ठीक है, आगे बढ़िए, परवीन शाकिर मैट्रिक इम्तहान, परवीन शाकिर ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया? तो उन्होंने पास किया था रज़िया गर्ल्स हाई स्कूल से। ठीक है, आगे बढ़िए, इरफान सिद्दीकी कब और कहाँ पैदा हुए? तो इरफान सिद्दीकी पैदा हुए थे ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूं में। ठीक है, आगे बढ़िए, सवाल नंबर 95, इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक किस ख़ानदान से था? तो वो शेख सिद्दीकी ख़ानदान से था, शेख सिद्दीकी ख़ानदान से। अगला सवाल है, इरफान सिद्दीकी ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को पास किया था। मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे, यह इरफान सिद्दीकी के कौन थे? तो ये थे दादा। ठीक है, इरफान सिद्दीकी के वो दादा थे। ठीक है, आगे बढ़िए, इरफान सिद्दीकी ने मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किया? तो दिल्ली से हासिल किया था, ऑप्शन नंबर बी हो गया। ठीक है, आगे है अगला सवाल, सवाल नंबर 99 कि इरफान सिद्दीकी के मजमुए किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए? तो वो था दरिया, ऑप्शन नंबर ए। इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब और कहाँ हुआ था? तो वो 2004 ईस्वी को लखनऊ में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो गया। ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को। ज़फ़र कब हुई? ठीक है, यहाँ पर डेट पूछ रहा है तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी। ठीक है, अगला देखिए, अगला सवाल है कि ज़फ़र गोरखपुरी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में पैदा हुए? ठीक है, तो वो पैदा हुए थे, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, गोरखपुर में पैदा हुए थे, तभी तो उनका नाम ज़फ़र गोरखपुरी रखा है, गोरखपुर में पैदा हुए थे तो। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
अगला सवाल है सवाल नंबर 103 यानी कि 103। अगला स, मतलब सवाल है कि ज़फ़र गोरखपुरी का एक मजमुआ बच्चों के लिए भी है, उसका नाम लिखिए, तो वो है सच्चाइयाँ। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। दोहे में कितने मिसरे होते हैं? तो दोहे में जो मिसरे होते हैं, मिसरों की संख्या वो दो होती है, दो ही मिसरे होते हैं। उर्दू दोहे किस शायर, किस शायरी की तोस्त से उर्दू में आए? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, हिंदी। हिंदी से ही, हिंदी में जो दोहा लिखा जाता है, हिंदी से ही वो उर्दू में दोहा आया है। ठीक है, आगे बढ़िए। सवाल नंबर 106, सलाम मछली शहरी किस सिन्फ शायरी के शायर हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, वो नज़्म पोएम लिखने वाले शायर हैं सलाम मछली शहरी। ठीक है, अगला सवाल है जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबा से गुजरती है? तो जमुना नदी जो है वो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है। अगला सवाल है सवाल नंबर 108, 108 कि सलाम मछली शहरी की पैदाइश उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुई? तो वो हुआ था 108 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जौनपुर में हुआ था। ठीक है, सवाल नंबर 109 है कि सलाम मछली शहरी की पैदाइश ताजपुर के किस कस्बे में हुई थी? ताजपुर के किस कस्बे में? तो वो हुआ, सॉरी यहाँ पर ताजपुर नहीं होगा, यहाँ पर गलती से ताजपुर लिखा गया है। इनकी पैदाइश जो हुई थी सलाम मछली शहरी का वो जौनपुर में हुआ था। ठीक है, जौनपुर के मछली शहर में वो पैदा हुए थे। यहाँ पर गलती से ताजपुर लिखा गया है, यहाँ पर ताजपुर नहीं रहेगा, यहाँ पर जौनपुर रहेगा। ठीक है, जौनपुर के वो मछली शहर में पैदा हुए थे। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर 110, सलाम मछली का असल नाम क्या था? तो इनका जो रियल नेम था वो था अब्दुल सलाम। ठीक है, अगला सवाल है सलाम मछली शहरी के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का जो नाम था वो था अब्दुल रज़्ज़ाक। ठीक है, अगला सवाल है सलाम मछली के दादा का नाम क्या था? तो सलाम मछली शहरी के दादा का नाम था मोहम्मद इस्माइल। ठीक है, लास्ट सवाल है सवाल नंबर 113, आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या है? यानी कि आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो वो है आसमान। ठीक है,
तो ये था आप लोगों का टोटल Objective Question, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए। अगर आप इन सभी Objective Question पर कमांड कर लिए, एक एक Objective Question को अगर माइंड में फिट कर लिए, तो समझ लीजिए एग्जाम में इसके अलावा क्वेश्चन आएगा नहीं। आप लोग सेंटर पर जाएंगे और 50 में 50 Objective Question सही कर कर आएंगे। ठीक है, भले ही क्वेश्चन को आप लोगों को 5-6 बार देखना पड़े, देखिए, लेकिन सभी Objective Question को माइंड में फिट कर लीजिए। एक तरह से अमृत है आप लोगों के लिए, और इसीलिए मैं आप लोगों को एग्जाम से पहले ये वीडियो बनाई हूँ ताकि बेनिफिशियल हो आप लोगों के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, सबसे ज़्यादा शेयर बनता है। अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि जो भी स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो का लाभ उठा सके। ठीक है, और लाइक तो वैसे भी आप लोग कर देंगे। और उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।